मैं प्रकाश हम बिटकर बोलना हूँ वंचित गर्भोजन अगारी देशवर में एक नई राज़्जीती शुरुवात करना चाहिए महारास्टा चे शुरुवात किये इमायम के साथ मैं बैठके लोकसवा की चुनाओं में समझोता किया जिसका फायदा यह हुआ कि एक सीट एमायम की जीत गई और एक काफी बड़ी चर्चा शुरुवात कि विदान सभा में भी यह गड़बंदन आगे बढ़ेगा लेकिन एमायम के ओर से यह काया गया कि सौ सीट हमको चाहिए विदान सभा कि 288 सीट है इसलिए आप ही समझ सकते हों कि एक इसे समाज को इतनी बड़ी प्रेमाने पर सीट नहीं दी जा सकती है समझोता हुआ नतीज़ा आपके सामने है बिहार की चुनाव है बिहार की चुनाव में मुसल्मानों के साथ मैं गुर्तगू करना चाहता हूँ बात्थीत करना चाहता हूँ जो महारास्था में नहीं हुआ वो हम लोग बिहार के दुबारा करना चाहते है और इसलिए बिहार के इलेक्शन हम लोग चुन गए बिहार के इलेक्षन लड़ने का मकसद यह है कि एंडिये को हरामा है 16-17 परसेंट मुस्लमाद है 18-19 परसेंट अमबिटकरवादी है शुल कास्ट है दोनों की संक्या मिलाई जाए तो 40 परसेंट होता है 40 परसेंट से किसी की सरकार को गिरा जा सकता है इनासी का मुद्द, सिटिजनशिप का मुद्द, आरक्षन का मुद्द यह सरकार सब के खिलाव है और इसलिए मौल भी है मौलाना है पड़े लिखे मुस्लमान है आप इस बात पर सोचिए कि विदान सभा की चुनाव के अंदर अगर अंबेट करवाद, आदिवासि, शुबल कास्त, मुस्लिम अगर इकठा जाता है तो हम इनडिये के सरकार को फरा सकते हैं और इसलिए इकठा जाना जरूरी है मुस्लिम समाज इस पर सोचेगा यह मैं उमीद करता हूँ